इस वीडियो में हम laterite soil के बारे में पढ़ेंगे। अभी तक आपने तीन मेजर सॉइल टाइप्स पढ़ चुके हो। आपने एलुवियल सॉइल को समझा, ब्लैक सॉइल को, रेड एंड येलो सॉइल को। अब ब्लैक सॉइल और रेड एंड येलो सॉइल तो चलो नाम से समझ में आ गई थी सर, एक ब्लैक है, एक रेड है और एक येलो है, लेकिन यहां तो laterite soil में नाम से समझ में नहीं आ रहा है क्या है, ठीक है, तो उसे समझना ही पड़ेगा। देखते हैं laterite जो है ना, laterite soil का जो laterite है वो कहां से डिराइव हुआ है? लैटिन वर्ड लेटर से। लेटर का मतलब होता है ब्रिक। तो अब आपको एक चीज ये समझ लेना है कि laterite soil की जो कैरेक्टरिस्टिक होती है वो ईंट की तरह होती है। ईंट समझते हो ना, ईंट भी मिट्टी है, मिट्टी से ही बनी है, लेकिन कैसे वो बेक्ड रहती है, रफ रहता है उसका सरफेस, उसमें उतनी ज्यादा कह सकते हो को फर्टाइल नहीं होगी ना, तो उस तरह से ब्रिक से ही बनी होती है या फिर ब्रिक के तरह की कैरेक्टरिस्टिक रहती है laterite soil में, ये समझ लो, ठीक है। तो अब हम फॉर्मेशन और लोकेशन को समझते हैं कि कहां पाई जाती है, कैसे बनती है, ये पूरी कहानी मैं आपको समझाता हूं। तो the laterite soil develops under tropical and sub tropical climate, ठीक है। तो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट क्या है? तो क्लाइमेट चैप्टर पढ़ा था नाइन्थ में, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन्स ध्यान है। तो ये जैसे ये ट्रॉपिकल एरिया है हमारा, ठीक है, तो इस रीजन में पाई जाती है ट्रॉपिकल, और थोड़ा ऊपर चले जाओगे सब ट्रॉपिकल, इन रीजन्स में पाई जाती है laterite soil, ठीक है। और यहां पे क्या होता है, under sub tropical climate with alternate wet and dry spell. तो जो वेट और ड्राई सीजन्स रहते हैं ना, कि कभी बारिश हो रही है कभी सूखा है, तो उस तरह का जो मौसम रहता है, उस तरह की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस रहती है ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में, वहां पे laterite soil डेवलप होती है। और रेनफॉल का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है laterite soil के डेवलप होने में। रेनफॉल का कैसे इंपॉर्टेंट रोल होता है? तो the soil is result of intense leaching due to heavy rain. देखो अब आपको क्या समझना है, टेम्परेचर ज्यादा है, ठीक है, और रेनफॉल है, टेम्परेचर ज्यादा है और रेनफॉल है, तो laterite soil के केस क्या बनता है कि बारिश हो रही है बहुत, टेम्परेचर भी ज्यादा रहता है ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में, तो बारिश होने के कारण क्या होता है कि हैवी रेनफॉल के कारण लीचिंग होती है। लीचिंग क्या होती है, अब सुनो मेरी बात, कभी कभी जैसे देखा है मैंने कुछ स्कूल्स में क्वेश्चन ऐसे भी आ जाते हैं, लीचिंग पे क्वेश्चन पूछ दिया, what is leaching, बच्चा घबरा रहा है, ठीक है, कि हमने तो पढ़ा ही नहीं था सर, तो ये एक शब्द भी क्वेश्चन बना देता है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना जब भी आप एस एस टी पढ़ रहे हो। एक बहुत अच्छी बात यह है कि चार बुक से बाहर कुछ नहीं आता एस एस टी में। जैसे मैथ्स में सब पढ़ लिया पूरा एन सी ई आर टी, पता लग रहा पता नहीं कहां से क्वेश्चन आया है, ठीक है, देखा ही नहीं कभी ना टीचर ने ना बच्चों ने, तो वो टेंशन रहती है। एस एस टी में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको एन सी ई आर टी से बाहर कुछ नहीं आएगा, लेकिन एन सी ई आर टी के अंदर जितना उतना बहुत अच्छे से पढ़ना होगा, ठीक है। तो अब इसको एक खुशखबरी है, एक बुरी खबर है, दोनों तरह से देख सकते हो, ठीक है। तो लीचिंग जैसे अब ये है, तो लीचिंग वर्ड पे क्वेश्चन बन गया। लीचिंग क्या होता है? तो leaching is the process in which due to heavy rainfall the top soil wash off, ठीक है। तो जो टॉप सॉइल रहती है वो वॉश ऑफ हो जाती है, किस कारण से? बारिश बहुत ज्यादा होती है तो, और उसी कारण से जब ऊपर का पूरा क्या कह सकते हैं फर्टाइल एलिमेंट बह गया, ठीक है, फर्टाइल एलिमेंट बह गया तो सॉइल कैसी हो जाती है? रफ हो जाती है, सॉइल रफ हो जाती है। आप जैसे देख रहे हो यहाँ पे ये रफ सॉइल है, तो ये laterite soil होती है। आप जैसे कहीं कभी घूमने गए होंगे तो आपने देखा होगा कि नदी के किनारे पे क्या होता है, चट्टाने दिख रही होती है, तो वो laterite soil का एक कह सकते हो कि डेमो टाइप्स हो गया, आप उसको laterite soil कंसीडर कर सकते हो, जहां पे ऊपर क्या है, फर्टाइल फाइन एलिमेंट नहीं होते, चट्टाने टाइप से होती है, वो laterite soil होती है, ठीक है, जिसके पार्टिकल्स रफ रहते हैं, वो ब्रिक की तरह रहता है, ठीक है, ये laterite soil हो गया। Laterite soils are mostly deep to very deep, acidic, generally deficient in plant nutrients. तो बहुत गहरी होती है, और गहरी कैसे होती है, तो आप जैसे देखोगे ना तो ब्लैक सॉइल है, तो ब्लैक सॉइल में आप क्या करते हो, ऊपर ऊपर परत में आपको ब्लैक सॉइल देखने को मिल जाएगी, नीचे दूसरा पेरेंट मटेरियल आ जाएगा, सब कुछ आने लगेगा। लेकिन laterite soil क्या है, तो laterite soil है तो नीचे तक laterite soil है, ठीक है, deep to very deep soil, acidic होती है नेचर में, ठीक है, एसिडिक होने के साथ साथ में generally deficient in plant nutrients, तो प्लांट न्यूट्रिएंट्स देखने को नहीं मिलेगा आपको, ठीक है, उतनी फर्टाइल नहीं होती है। अब क्या होता है कि जहां पे एवरग्रीन डेसिडियस फॉरेस्ट पाया जाता है, अब देखो डीप वेरी डीप सॉइल है तो क्या उसमें रूट्स तो पेनिट्रेट कर सकती है, प्लांट्स नहीं लगेंगे, क्रॉप्स नहीं लगेंगे, लेकिन क्रॉप्स प्लांट्स नहीं लगेंगे, लेकिन क्या हो सकता है वहां पे आप एक चीज अगर समझोगे तो बड़े बड़े जो ट्रीज हैं वो लग सकते हैं ना। तो उस कारण से क्या है कि कहीं कहीं पे laterite soil पे आपको, जैसे अब ये रीजन है laterite soil का, ये वाला रीजन है, मैप पे आप मार्क करोगे तो वेस्टर्न कोस्टल मार्जिन जो है, ठीक, यहाँ पे वेस्टर्न घाट पे तो बहुत पेड़ पौधे हैं, तो बड़े बड़े पेड़ लग सकते हैं, एवरग्रीन डेसिडियस ट्रीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। बाकी उसके अलावा जो जहां पे पेड़ नहीं है, जो एकदम क्या है सरफेस पूरा ब्लैंक सा छुटा हुआ है, तो वहां पे ह्यूमस भी नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि ट्री भी नहीं है जो जड़ से रोक के रखेंगे, ठीक है। तो occurs mostly in southern states, southern states में भी स्पेसिफिकली ये वेस्टर्न घाट। एक चीज ध्यान रखना कि मैप पे laterite soil जो मार्क करने को आती है, तो laterite soil के क्वेश्चन आपको ऐसे ही बनते हैं मैप पे, ऐसे मतलब शेडेड रीजन एक तो या तो ये दे सकते हैं या फिर शेडेड रीजन यहां मेघालय वाला दे सकते हैं, और ज्यादा पॉसिबिलिटी तो एक ये मालवा प्लेट्यू वाला दे सकते हैं, ठीक है। तीन मेजर रीजन है, ये ध्यान रखना है। बाकी पैचेस में यहां भी है, पैचेस में यहां भी है, यहां भी है, ठीक है। तो पैच जो है वो मायने नहीं रखते, आप ये ध्यान रख लेना तीन मेजर एरियाज, ठीक है। अगर शेडेड रीजन ये आता और पूछ लिया जाता which type of soil is this, तो ये laterite soil रहेगी। क्यों है अभी समझाता हूं मैं आपको। जैसे क्या है, occurs mostly in southern state, Western Ghat region of Maharashtra, Odisha, some parts of West Bengal and north eastern region. अब ये रीजन जो है ना, तो आप देखोगे यहाँ पे वेस्टर्न घाट में क्या होता है, जब मानसून आता है बारिश खूब होती है झमाझम, ठीक है, बारिश बहुत ज्यादा होती है, तो उस कारण क्या है वेस्टर्न घाट में आपको लीचिंग प्रोसेस बहुत ज्यादा होगी, और जहां लीचिंग होती है वहां क्या बनेगा, laterite soil, ठीक है। अब मेघालय की बात करते हैं, चेरापूंजी मैसनराम, बारिश सबसे ज्यादा यही होती है ना, तो बारिश हो रही है, लीचिंग होगी, और लीचिंग होगी मतलब जब टॉप सॉइल बह जाती है, ह्यूमस बह जाता है, ठीक है, तो वहां पे क्या बनेगा, नीचे laterite soil बनेगा। इस तरह से laterite soil यहां पाई जाती है। रीजन ध्यान होगा ना, रटना कुछ नहीं, सब समझते चलना है बस। तो इस तरह से यहां पे क्या मिलेगा आपको, laterite soil मिलेगी। आगे देखते हैं और क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो laterite soil is generally poor in humus. ऐसा नहीं ह्यूमस होता नहीं, मैंने आपको बताया जहां पेड़ पौधे होंगे, जहां आप फॉरेस्ट एरिया है, डेसिडियस एवरग्रीन ट्रीज मिल रहे हैं, तो वहां पे ह्यूमस होगा भी, लेकिन जनरली लैक्स ह्यूमस, ठीक है। तो laterite soil क्या है, laterite soil is generally poor in humus, ठीक। अब पुअर इन ह्यूमस तो उसका इंपैक्ट क्या होगा कि खेती खेती नहीं कर सकते हो आप उस पर, ठीक। अब ह्यूमस नहीं है तो आप एग्रीकल्चरल प्लांट्स कहां से लगाओगे उस पर, ठीक है। तो पुअर इन ह्यूमस के चलते ये होता है। अब prone to erosion and degradation. अब क्या होता है कि डिग्रेडेशन, इरोजन बहुत ज्यादा होता है laterite soil में, मतलब ऊपर का जो वॉश ऑफ चलता रहता है ना, वो वो वॉशिंग ऑफ क्यों होता है, और क्योंकि मैंने आपको बताया एक्सेसिव रेनफॉल होती है इन एरियाज में, ठीक है। और अब नीचे जो लैंडस्केप है, ठीक, due to their position on landscape, तो लैंडस्केप के ऊपर क्या होता है, laterite soil रहती है, तो वो कंटिन्यूसली इरोड होती रहती है, कंटिन्यूसली क्या होती रहती है, वॉश ऑफ होती रहती है। आया ना समझ में? ये उसके कैरेक्टरिस्टिक्स है laterite soil के। आफ्टर, अब देखो, अब आप बोलोगे सर ये तो किसी काम की नहीं है, ठीक है, ना उसमें फर्टिलिटी है ना कुछ है, और उल्टा क्या हो रहा है वहां पे बारिश के कारण सब बह जाता है ऊपर का फर्टाइल एलिमेंट, तो किस काम की है, ऐसा नहीं है, ठीक। After adopting appropriate soil conservation techniques particularly in hilly areas of Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, this soil is very useful for growing tea and coffee. मैंने क्या बताया है कि वो क्रॉप्स जो डीप रूट जिनकी नहीं होती है वो कल्टीवेट करना मुश्किल होगा, लेकिन आप प्लांटेशन परफॉर्म कर रहे हो, पेड़ लगा रहे हो, जैसे रबर प्लांट लगा रहे हो, तो इन एरियाज में, मतलब इन सॉइल पे, laterite soil पे ये सब कुछ किया जा सकता है और वो पॉसिबल भी हुआ है। तो प्रॉपर सॉइल कंजर्वेशन मेथड्स के बाद में आप देखोगे केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु वाले रीजन में टी और कॉफी प्लांटेशन जो है वो laterite soil पे किया जाता है। क्लियर हुआ ये? चलो, तो laterite soil की इतनी चीजें पढ़ ली। और क्या है एक और चीज, तो specifically red laterite soils in Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Kerala are more suitable for crops like cashew nuts, pineapple. ये सारी क्रॉप्स भी क्या की जा सकती है, यहाँ पे लगाई जा सकती है। कैश्यू नट्स के पेड़ होते हैं ना, तो बड़े बड़े पेड़, मैंने बताया पेड़ तो वहां पे सर्वाइव कर सकते हैं। क्रॉप्स ध्यान रखना, laterite soil की वन मार्क्स में अगर ट्विस्टेड क्वेश्चन आता है तो बनेगा इंटरनली, कितना ही इंटरनली पूछ लो सर हम तो सब पढ़ के आए हैं, ठीक है, तो उस तरह से सारी चीजें बनेगी। So this was all about laterite soil. आशा करता हूं यहां तक चीजें समझ में आई है। Laterite soil क्लियर हुआ? अभी तक आपने मेजर सॉइल्स सारी डिस्कस कर चुके हैं हम लोग, और आपने जितनी भी मेजर सॉइल्स को पढ़ा है उनमें एक सॉइल आपको arid soil भी समझना है। arid soil कहां पे पाई जाती है, कैसे बनती है और जो उसके दूसरे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। देखो, पिछले वीडियो में आप laterite soil पढ़ के आए हो, laterite soil से कंपेयर करो, बहुत आसानी से चीजें समझ में आ जाएगी। laterite soil में हमने फॉर्मेशन में क्या देखा था कि वहां पे बारिश बहुत होती है, एक्सेसिव रेनफॉल, उस कारण से लीचिंग होती है, लीचिंग होती है, नीचे laterite soil मिल जाती है आपको, ठीक है। तो मतलब बारिश है और वहां टेम्परेचर भी ज्यादा रहता है, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में रहती है, तो एक्सेसिव रेनफॉल और हाई टेम्परेचर laterite soil बना देता है। अब मान लो फॉर्मेशन में अपन सिचुएशन को रिवर्स करते हैं थोड़ा सा, कि टेम्परेचर तो हाई रहेगा, इंडिया है ना, तो इंडिया में तो टेम्परेचर तो हाई रहने वाला है, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन है, टेम्परेचर हाई रहेगा, लेकिन उस रीजन में जहां बारिश कम होती है, ठीक है, हाई रेनफॉल नहीं है, टेम्परेचर तो है लेकिन रेनफॉल नहीं है, तो वहां पे सॉइल laterite की जगह दूसरी बन जाएगी, ठीक है। मतलब कैरेक्टरिस्टिक बता रहा हूं मैं आपको, ट्रिक बता रहा हूं, ऐसा नहीं कि पानी और उससे सॉइल बन रही है, मैं आपको क्लाइमेटिक कंडीशंस बता रहा हूं। क्या होता है कि ये वाला जो रीजन देखोगे आप राजस्थान वाला, अरावली के इधर, ठीक है, अरावली माउंटेन रेंज है यहाँ पे, इसके इधर क्या होता है कि मॉनसूनल विंड्स जो रहती हैं वो जा नहीं पाती है, जाती भी है तो उतना मॉइस्चर रहता नहीं है, तो प्रेसिपिटेशन कम होती है, बारिश कम होती है। अब बारिश कम हुई इसका मतलब क्या है, सॉइल के अंदर मॉइस्चर नहीं है, टेम्परेचर उतना ही है, तो ज्यादा टेम्परेचर है, ठीक है, टेम्परेचर ज्यादा है तो वहां की जो लैंड मासेस है वो क्या होने लगती है, वो टूटने लगती है और छोटे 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 ग्रेन्यूल्स में कन्वर्ट हो जाती है। और फिर वहां जो सॉइल बनती है, तो फॉर्मेशन में आप वहां जो सॉइल बनती है वो कौन सी बनेगी, arid soil. फॉर्मेशन में क्या सीखा, हाई टेम्परेचर और low rainfall, high temperature high rainfall में Laterite बन गई थी, ठीक है, ऐसे ध्यान रखना भी इसे। तो अब क्या होता है कि arid soil जो होती है, तो arid soil is sandy in texture and saline in nature. Sandy in texture saline in nature का मतलब क्या है? Sandy in texture saline in nature में ऐसा है कि in some areas the salt content is very high, ठीक है, सलाइन का समझा रहा हूं, सैंडी तो आपको समझ में आ गया होगा कि आप छुओगे ना तो छूने पे आपको टेक्सचर उसका सैंडी लगेगा। तो आप देखते हैं arid soil में रेत के कंकड़ रहते हैं, ठीक, तो वो सैंडी हो गई टेक्सचर में। सलाइन इन नेचर मतलब क्या है कि नेचर उसका सलाइन रहता है, उसमें नमक के कण पाए जाते हैं, ठीक है, सॉल्ट कंटेंट देखने को मिलेगा, सॉल्ट कंटेंट आप ऑब्जर्व करोगे arid soil में। तो in some areas the salt content is very high and common salt is obtained by evaporating water, ठीक है। तो कुछ कुछ एरियाज में जो सॉल्ट कंटेंट रहता है बहुत ज्यादा होता है, तो कॉमन सॉल्ट जो खाते हैं ना अपन खाने में, वो वाला सॉल्ट भी यहां से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। जैसे सांभर लेके तो इवेपोरेट करवा लो, जितना पानी है बचा क्या नीचे, नमक, ठीक है, खाओ खाने में डाल के, तो उस तरह से सॉल्ट जो है, सॉल्ट यहां से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। Arid soil lacks humus and moisture. Arid soil जो है तो उसमें ह्यूमस और मॉइस्चर नहीं रहता है, ठीक है। मॉइस्चर क्यों नहीं रहता, पानी की कमी है, पानी की कमी उसके साथ साथ में फिर क्या है कि उतना फर्टिलिटी नहीं रहती उसमें, ह्यूमस की भी जो टॉप सॉइल रहती है तो टॉप सॉइल में ह्यूमस का कंटेंट कम रहता है। ह्यूमस क्या है, जो फर्टिलिटी ऐड करता है सॉइल में, तो ह्यूमस और मॉइस्चर नहीं रहता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके पीछे कारण बता रहा हूं, एक्सेसिव रेनफॉल नहीं हो रही है, ठीक है, रेनफॉल नहीं हो रही है और साथ ही साथ में क्या हो रहा है कि टेम्परेचर ज्यादा है, तो ज्यादा टेम्परेचर में पूरा मॉइस्चर क्या हो जाता है, सन जो है वो ग्लूकोन डी वाला ऐड आता था ना, पाइप लगा के सन पूरी एनर्जी खींच लेता है, तो वैसे ही क्या है यहाँ पे सन जो है तो पूरा मॉइस्चर खींच लेता है, ठीक है। तो arid soil lacks humus and moisture, clear हुआ, ठीक। अब arid soil की एक और कैरेक्टरिस्टिक क्या है समझना अच्छे से। एक कैरेक्टर देखो, ये arid soil है, ठीक है। अब आप अभी आपको ये भी बताऊंगा क्या कर रहे हैं arid soil में। तो अब अगर आप जैसे देखोगे तो arid soil की एक कैरेक्टरिस्टिक ये है कि the lower horizons of soil are occupied by kankar because of increasing calcium content downwards, ठीक है। तो arid soil में जैसे आप ये लोअर होराइजन पे देखोगे, मतलब सॉइल प्रोफाइल होती है पूरी, स्टार्टिंग में बताई थी मैंने आपको, यहाँ पे बहुत दूर जाना पड़ेगा उसके लिए, लेकिन चलो चलते हैं। तो ये जैसे एक सॉइल प्रोफाइल होती है, तो जो लोअर होराइजन होते हैं ना, टॉप सॉइल के नीचे वाले, इन लोअर होराइजन्स में आपको क्या देखने को मिलेगा, लोअर होराइजन्स में आपको ये देखने को मिलेगा कि कैल, कैल्शियम के नॉड्यूल्स देखने को मिलेंगे, कंकड़ देखने को मिलेंगे। कहां पे, arid soil में। तो arid soil में आपको इस तरह से लोअर होराइजन में क्या मिलता है, soil is occupied by kankar because of the increasing calcium content downwards. तो नीचे की तरफ क्या है, कैल्शियम कंटेंट रहता है, ठीक है, और इस कारण से सॉइल जो है तो उतनी फर्टाइल नहीं होती, उसके अंदर जो दूसरे कंटेंट होना चाहिए वो नहीं रहते हैं, फर्टाइल नहीं होती है। फर्टाइल नहीं होती तो सवाल ये भी आता है कि सर फिर खेती कैसे करते हैं उसमें। तो अब खेती की बात की जाती है तो खेती तो आप छत पे भी कर लेते हो, ठीक है, गार्डन फार्मिंग होती है ना, तो उस तरह से क्या है टेरेस फार्मिंग, गार्डन फार्मिंग जो आप घर पे भी कर सकते हो, लेकिन आपको एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाना होगा। तो वही केस arid soil में भी, arid soil में अगर कल्टीवेशन की बात की जाए तो After proper irrigation these soils become cultivable as has been in case of western Rajasthan. तो वेस्टर्न राजस्थान में जैसे प्रॉपर इरिगेशन, मैन्योर वगैरह, खाद वगैरह ऐड कर दोगे ना, तो प्रॉपर पानी की तो कमी है, पानी की कमी पूरी कर दोगे तो ये इस जगह पे भी क्या की जा सकती है, खेती की जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप देखोगे तो यहाँ पे ड्रिप इरिगेशन सिस्टम, जो ड्रिप इरिगेशन सिस्टम मैंने बताया था ना, तो क्या होता है कि पौधे जो होते हैं वहां पे बूंद बूंद पानी पहुंचाते हो, बस पौधे को पानी दो, जमीन को क्यों पानी देना है पूरी। तो उस तरह से ड्रिप इरिगेशन के थ्रू आप क्या कर सकते हो, arid soil में कल्टीवेशन परफॉर्म कर सकते हो।